दोस्तों, दुनिया में जितनी लोकप्रियता जीवंत फिल्मों को मिलती है, उतनी ही animated movies को भी मिली है। आमतौर पर ये animated movies बच्चों को बहुत पसंद आती है। विचित्र संसार, अजीबो गरीब जीव और जादू की दुनिया वाली ये फिल्में दर्शकों का बेहतर मनोरंजन करती हैं। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं top 10 animated movies के बारे में। हमारा आपसे अनुरोध है कि आप एंड तक इस वीडियो में बने रहें। Number 10, Toy Story 3। हमारी animated movies लिस्ट में 10वें स्थान पर आने वाली ये फिल्म 25 जून 2010 को रिलीज की गई थी। ये एक लोकप्रिय फिल्म है। ये फिल्म एनिमेशन और फैमिली मूवी की श्रेणी में आती है। 1 घंटा 48 मिनट लंबी ये फिल्म 20 करोड़ यूएस डॉलर में बनाई गई थी। इसने बॉक्स ऑफिस पर 106 करोड़ यूएस डॉलर की कमाई की थी। Number 9, the Lego movie. हमारी लिस्ट में 9वें स्थान पर आने वाली ये फिल्म 7 फरवरी 2014 को रिलीज की गई। इस एनिमेशन मूवी को फैमिली मूवी की श्रेणी में रखा जाता है। ये फिल्म 1 घंटा 41 मिनट की लेंथ में बनाई गई थी, जिसका बजट 60 मिलियन यूएस डॉलर था। वहीं इसकी बॉक्स ऑफिस पर कमाई 46 करोड़ यूएस डॉलर रही। Number 8, spirited away. आठवें नंबर पर आने वाली हमारी ये animated मूवी 20 जुलाई 2001 को रिलीज की गई थी। ये फिल्म फैंटेसी की श्रेणी में आती है। 2 घंटा 5 मिनट लंबी ये फिल्म जापान में रिलीज की गई थी। इस फिल्म का ऑलवेज विद मी सॉन्ग बहुत ही लोकप्रिय हुआ था। Number 7, finding Nemo. दोस्तों, अब बात करते हैं 7वीं top animated film के बारे में। ये फिल्म 30 मई 2003 को रिलीज की गई थी। इसकी लेंथ 1 घंटा 40 मिनट थी। कनाडा में रिलीज की गई ये फिल्म एक बड़ी हिट फिल्म साबित हुई। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 87 करोड़ यूएस डॉलर का कारोबार किया। आज भी ये फिल्म अपने दर्शकों के बीच काफी लोकप्रिय मानी जाती है। Number 6, inside out. हमारी लिस्ट में ये top animated movie 17 जून 2015 को रिलीज की गई थी। ये फैमिली मूवी की श्रेणी में रखी जाने वाली फिल्म थी। अगर बात इसकी लेंथ की करें तो ये 1 घंटा 42 मिनट लंबी फिल्म थी। इसे फ्रांस में बनाया गया था। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म काफी सफल रही। इसने बॉक्स ऑफिस पर 85 करोड़ यूएस डॉलर का व्यापार किया। Number 5, Shrek. हमारी top animated movies की लिस्ट में ये मूवी 5वें स्थान पर आती है। ये फिल्म 22 अप्रैल 2001 को रिलीज की गई थी। इस मूवी को एनिमेशन कॉमेडी की श्रेणी में रखा गया है। यूएस में रिलीज होने वाली इस फिल्म की लेंथ 1 घंटा 35 मिनट थी। बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने कमाल करते हुए 48 करोड़ यूएस डॉलर का व्यापार किया।
Number 4, Wall-E. हमारी चौथी top animated film 21 जून 2008 को रिलीज की गई थी। एनिमेशन पर बनाई गई इस फिल्म को फैमिली मूवी की श्रेणी में रखा जाता है। इस फिल्म की लेंथ 1 घंटा 43 मिनट थी। इसे लॉस एंजलिस में बनाया गया था। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म बहुत ही कामयाब रही। इसके डायरेक्टर स्टैंटन को इसकी सफलता का श्रेय जाता है। Number 3, the Incredibles. हमारी तीसरी टॉप फिल्म 2004 में रिलीज की गई एक एनिमेटेड फिल्म थी। ये फिल्म एक फैमिली एनिमेशन श्रेणी की फिल्म थी। इस फिल्म की लेंथ 1 घंटा 56 मिनट थी। इसकी सबसे बड़ी खास बात यह थी कि ये 17 दिसंबर 2004 को भारत में रिलीज की गई थी। इसका बजट 9.2 करोड़ यूएस डॉलर था। वहीं बॉक्स ऑफिस पर इस मूवी ने 63.3 करोड़ यूएस डॉलर की कमाई की थी। Number 2, How to Train Your Dragon. How to Train Your Dragon हमारी top animated movies की लिस्ट में दूसरे स्थान पर आती है। ये फिल्म 16 अप्रैल 2010 को रिलीज की गई थी। एक फैमिली एनिमेशन फिल्म के तौर पर इस फिल्म की लेंथ 1 घंटा 38 मिनट मानी जाती है। इस फिल्म को भारत में रिलीज किया गया था। बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने 16.5 करोड़ यूएस डॉलर की कमाई की थी। Number 1, Toy Story. तो दोस्तों, अब बात करते हैं top animated movies के मामले में नंबर 1 पर आने वाली फिल्म की। Toy Story हमारी लिस्ट की टॉप एनिमेटेड मूवी है। इस फिल्म को 19 नवंबर 1995 में रिलीज किया गया था। ये एक फैमिली एनिमेशन मूवी की श्रेणी में आने वाली फिल्म है। इसकी लेंथ 1 घंटा 21 मिनट थी। ये फिल्म संसार भर में लोकप्रिय हुई। इस फिल्म की कमाई बॉक्स ऑफिस पर 37.36 करोड़ यूएस डॉलर की रही, लेकिन लोकप्रियता के मामले में ये एनिमेटेड मूवी टॉप पर रही। तो दोस्तों, आपको हमारा ये स्पेशल वीडियो कैसा लगा? यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर भी करें। ऐसी ही ज्ञानवर्धक और रोचक videos पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन भी जरूर दबाएं। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।